हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Mohit Singh Ruhal पे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, काफ़ी कमेंट्स हमारे पास आते हैं कि Cheque Bounce है जो वो कैसे होता है। वैसे इसमें आपका रोल नहीं है, वो बैंक ने करना बाउंस। बैंक किसी भी रीजन पे कर सकता है और जो रीजन्स हैं वो करीब करीब 80 से 90 ऐसे रीजन हैं जिन पे Cheque Bounce हो जाता है। तो आपने तो सिर्फ चेक लगाना है और जो बाउंस है वो काम करना बैंक का काम है। लेकिन फिर भी कोई बेसिक रीजन्स जो होते हैं Cheque Bounce कैसे होता है, मेन क्वेश्चन ये रहता है कि Cheque Bounce कैसे होता है। अब पहले तो क्या था कि चेक जो लगाते थे उस चेक को बाय पोस्ट बाय कुरियर उस बैंक में भेजा जाता था। नेक्स्ट कहाँ पे, जिसने चेक इशू किया है उसके बैंक में, एक सिटी से दूसरी सिटी में, अगर इंटरसिटी है तो भी भेजा जाता कुरियर के थ्रू कि ये चेक है इसको क्लियर किया जाए या फिर बाउंस किया जाए। छः से सात दिन लग जाते थे। लेकिन आज के टाइम पे क्या प्रोसेस है, आपने चेक लगाया, वो स्कैन होके उस बैंक में चले जाता है और वो बैंक है जो देखता है कि इसके जो खाते में पैसे हैं तो अमाउंट जो है ट्रांसफ़र कर देता है उस अकाउंट में, और अगर पैसे नहीं हैं तो सिचुएशन में बाउंस कर देता है। और इसी बैंक से, जिस बैंक में आपने चेक लगाया है उसमें एक या मैक्सिमम दो दिन में आज के टाइम पे उसको बाउंस कर दिया जाता है। कई बार तो ऐसा होता है कि उसी दिन बाउंस करके दे देते हैं। आज का प्रोसेस ये है। अब होता कैसे है बाउंस? आप गया एक चेक को लेके अपने बैंक में, चेक को आपने प्रॉपर फिल किया, लेकिन मैं तो यही एडवाइस करूंगा आपको कि जो जो भी किसी से चेक लें वो उसी पर्सन की हैंड राइटिंग में एक ही पेन से और उसी पर्सन से जो सारी की सारी बॉडी है चेक की, अमाउंट वर्ड्स में, फिगर्स में, सिग्नेचर, डेट्स जो है सारा का सारा उसी की हैंड राइटिंग से फिल कराएं। लेकिन इन केस अगर आप फिल करके लगाते हैं तो उसको प्रॉपर ध्यान से फिल करके ही लगाएं। कटिंग हो जाती है तो भी बाउंस कर देता है बैंक, बैंक जो है बाउंस कर देता है कटिंग पे भी, अगर कटिंग हुई है चेक में, क्योंकि वो इनिशियल मांग लेते हैं, सिग्नेचर मांग लेते हैं उस पर्सन के जिसने चेक इशू किया कि यहाँ पे इनके सिग्नेचर कराओ कटिंग पे, और कर कई बार जो है वो बाउंस भी कर देते हैं। अब पहला क्या रीज़न हो सकता है, आपने चेक लगाया, उसके अकाउंट में जो है पैसे नहीं है, फंड्स इनसफिशियंट, ऐसे होता है Cheque Bounce. दूसरा, उसने सिग्नेचर जो है अधूरे किए हैं या गलत किए हैं।
तो भी बाउंस हो जाएगा। सिग्नेचर मिसमैच या फिर सिग्नेचर डिफर्स, डिफरेंट जो सिग्नेचर है। अब उसने चेक दे दिया, उसके बाद जो है अपना अकाउंट जो है क्लोज करा दिया, इससे भी बाउंस हो जाएगा, Account closed. अब चेक उसने दे दिया, पेमेंट को स्टॉप करा दिया, तो भी बाउंस हो जाएगा, पेमेंट स्टॉप्ड की वजह से। ऐसे ही बहुत सारे रीजन्स हैं, 80 से 90 रीजन्स हैं। अब ड्रॉर की जो है ऑथेंटिकेशन भी मांग लेते हैं कई बार, अगर ये लगता है चेक में कुछ छेड़छाड़ हुई है तो जिसने चेक इशू किया उसकी ऑथेंटिकेशन, उसकी वेरिफिकेशन भी मांग लेते हैं, उससे भी बाउंस हो जाता है। डिफरेंट ऐसे रीजन्स हैं। इन तरीके से जो है जो इन तरीके से जो Cheque Bounce हो जाता है। अब प्रोसेस क्या है इसका? चेक आपने अपने बैंक में लगाया, उसके साथ एक स्लिप फिल करनी होती है जिसमें आप अपना अकाउंट लिखेंगे, नाम लिखेंगे, मोबाइल नंबर लिखेंगे, कितने अमाउंट का चेक नंबर लिखेंगे, किस अकाउंट से आया है, उसके बैंक का नाम, उसका आईएफएससी, अपनी Details वगैरह सारी लिखेंगे और चेक के साथ उसको चेक का जो ड्रॉप बॉक्स है उसमें डाल देंगे, या फिर कहीं पे जो डायरेक्टली क्लियर करते हैं तो उनको दे देंगे। अब उसको स्कैन करके भेज दिया जाता है नेक्स्ट बैंक में। अब वहाँ से आ जाता है कि किस रीज़न से ये बाउंस हुआ है, और आपका बैंक जो है मीमो बना के तैयार करके दे देता है। मीमो जो है कंप्यूटर जनरेटेड भी होता है कई बार, और वो मैनुअली भी उनके पास फॉर्मेट होते हैं, उसमें लिख देते हैं कि इस वजह से ये Cheque Bounce हुआ है। लेकिन जब भी मीमो लें आप, मीमो पे जो इनिशियल और स्टाम्प बैंक की ज़रूर करवाएं। तो इस तरीके से जो है, इन तरीके से हम कह सकते हैं कि जो Cheque Bounce होता है। ये ऐसे रीजन्स हैं Details में, क्योंकि अब 80-90 रीजन्स अगर बताने लग गए तो उसमें एक से डेढ़ घंटे की वीडियो हो जाएगी। लेकिन मेन मेन मोटे मोटे जो पॉइंट है वो यही हैं, 5 से 7, funds insufficient, payment stopped, account close, signature differ, signature mismatch, इन 5-7 रीजन से मेन Cheque Bounce होता है। आउटडेटेड भी हो जाता है कई बार अगर 3 महीने के बाद लगाते हैं तो। तो फ्रेंड्स ये थी वीडियो जिसमें हमने बताया कि Cheque Bounce कैसे होता है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके अलावा हमारा एक दूसरा चैनल है लीगल अटैक के नाम से, आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए किसी लीगल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.